गंगा सावेरा के आज के अंक में आपके साथ मैं राजी इंद्रदेव लेकर यूपि पुलिस आज बांदा जेल के लिए रभाना होगी दो पट से सुप्रिम खोट के अधेश पर रोपर जेल में बांद जा रहा है पुलिस की टीम में पीएसी की एक कमपनी के अलाबा अत्याद्रिक हत्यारों से लेस खरीब असी पुलिस के जवान भी शामिल है सुरक्षा के लिहाज से इस आपरेशन को बेहत दोपनिय रखा गया है इससे पहले रविबार को दिली से आये इंजीनियर्स ने बादार जेल के सीसी टीवी कैमरे और चैमर को चेक किया और उनकी कम्यों को दुरूस किया और आपको बतादे कि मुक्तार अंसारी एक बिल्डर से रंगदारी के मामले में रोपर जेल में पंजाब की रोपर जेल में बंद है अंसारी को लाने के लिए यूपी सरकार और पंजाब सरकार के बीच में सुप्रिम कोट में मामला चागए 26 मार्च को सुप्रेम कोट ने एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया मुक्तारंसारी को यूपी भीजने का अदिश दिया था और अब खरीब 27 महीने के बाद मुक्तारंसारी को यूपी वापस नाय जा रहा है वापसी होगी उसकी मुक्तारंसारी की बांदा, जेल, बापसी और रोपर जेल से उसको बांदा लाया जाएगा आज बिल्कुल ये एक बड़ा मिशन और इस पर नजर रखे हुए हैं इसको लीड कर रहे हैं प्यागराद जोन के एडी जी प्रेम प्रकाश इसके अलाबा चित्रकूट रेंज के आई जी सुरक्षा के लिया से पूरा ऑपरेशन बहुत गोपनी रखा गया है रविवार को दिल्ली के इंजेनियर्स ने बांदा जेल के सीसी टीवी और जैमर को चेक किया और बहुत कड़ी सुरक्षा के बीच 80 से ज्यादा जमान है यूपी पुलीस के और मुक्तार अंसारी को पंजाब से यूपी लाने में 18 से 20 घंटे तक का वक्त लग सकता है तो इस तरीके से मुक्तार अंसारी को 18 से 20 घंटे का वक्त लगेगा पंजाब के रोपर से बांदा जेल शिफ्ट किये जाने में ये का बड़ा मिशन है इस पर निगाह रखे हुए है प्रेम प्रकाश प्रयाग्रा जोन के डिजी पुलिस को रिस्क लिलानी चाहती और इसके लिए बांदा जेल में जेल प्रशासन ने सारी तयारियां की हुई है बांदा से सुमवार को पुलिस की कई टीमे अलग अलग रास्तों से रोपर भेजी गए जिन्नों ने रोपर तक जाने वाले रास्तों का आकलं किया और जो सबसे सुरक्षित रास्ता होगा उस से आज मुगतार अंसारी को बांदा लाया जाएगा मुगतार को यूपी की बांदा जेल वापस लाने का ये आपरेशन कितना खास है ये बात इसी से समझी आ सकती है कि माफिया को पंजाब की जेल से लाने वाली स्पेशल टीम में रवानगी से ठीक पहले बदलाव किया गया पहले टीम सुमवार सुबिक पांच बजे निकलने वाली थी लेकिन फेर बदल की वज़े से इसमें देरी हुई स्पेशल टीम से पूर्वान चल के सबी पुलिस कर्मियों को हटा दिया गया मुख्तार के लोग किसी भी तरह से इस आपरेशन को प्रभावित ना कर सकें इस आशंका में ये कदम उठाया गया मुख्बिरी की आशंका की वज़े से भी पुलिस कर्मियों के मुबाई फोन जमा करा लिए गया पुलिस टीम वारलेस चेट के जरीए ही एक दूसरे से संपर करेगी पूरे रूट को बहुत सीक्रेट रखा गया है मुख्बिर को यूपी वापस लाने वाले रास्ते की रेकी भी की जा रही है चलिए भाम आपको सुनाते हैं मुख्बिर की वापस ती रूट और हैंड़ोवर की प्रक्रिया पर क्या कहना यूपी के तीम पूर्व डीजी पीस का कुछ अपरादी ऐसे होते हैं जिनकी कोई खास उनसे खत्रा नहीं है यह है तो तीन-चार आदमियों का इस कोट ही परयाद होता है ट्रेंस से भी ले आते हैं किसी गाड़ी से भी ले आते हैं वहान से लेकिन जो बड़ा बहुबली हो बहुत बड़ा अपराधी हो उसके बारे में बहुत जादा एहतियात बरतनी की जरुरत हो मुक्तार की केस में, मैं समझता हूँ कि उत्रपदेश पुली मुक्तार को रात के समय लेकर नहीं चड़ेगी, भले उडिले हो जाए, कि इसमें काफला लंबा है, मुक्तार के यहां से ले उत्रपदेश से अंबुलेंस गई है, पुलिस का बजरवाहन है, कई गाड़ियों का इस कोट है, और करीब मैं समझता हूँ पचास साथ हो सो तक भी पुलिस कर्मी हो सकते हैं, यूपी पुलिस की टीम यहां से गई है, एक डिप्टी एस्पी के नित्रत में, जिसकी समीक्षा, जिसका सुपरवीजन, सीनियर ओफसर्स कर रहे हैं, आईजी चित्रकूट, एड अच्छे गाड़ियां रहती हैं, और अपना रूट को क्लियर देखकर और अपना बढ़ते चले जाते हैं, किसी प्रकार का कोई खतरा नहीं है, इसकी कोई इतनी आवशक्ता नहीं है, दो थीन गाड़ियां परियाब थी, पर क्योंकि इसमें सुप्रीम कोर्ट का इंवाल् लेकिन जैसा कि 900-1000 किलो मीटर करीब दूरी है, तो एक बार में लाने में कठ्छाई भी हो सकती है, तो हो सकता है कि रास्ते में लोग कहीं रुकें, तो अब ये उनकी प्लानिक वही है, जो तो पता नहीं हमें कि क्या प्लानिक है उनकी, रुकेंगे, तो कोई सेफ प्लेस यहां पर ये सब लोग कठ्छे रुक सकें और उस पर निगरानी रखी जा सकें, अगर नहीं रुकते हैं, तो फिर ड्राइवर बदलने के लिए होने चाहिए अल्टरनेटिव की, एक की जगा दो ड्राइवर हो, एक ड्राइवर चलाए, एक सोताव आए, इस तरह और जो ग सवाल होंगे, मसरन की, मुखतार अंसारी कब वापस आएगा, ये प्रक्रिया जो वहाँ पर चलेगी, वो कब तक संपन होगी, तो ये बताने के लिए हमारे संबादाता हमारे साथ जुड़ गया है, सचिन शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं, रूपर जेल से लाइव इस जी, इस वक्त हम रूपर पुलिस लाइन्स के बाहर खड़े हैं, यूपी पुलिस की टीम तकरीबन चार तीस पर यहां पहुंची है, और यहां पुलिस लाइन्स में यूपी की पुलिस टीम जो है, वो अभी ठहरी हुआ है, तो फिलाहर लगता है कि दो पहर के बाद, क्य जो भी डॉक्तार अंसारी को बाद दो पहर यहां से ले जाया सकता है, साथ ही यूपी की पुलिस ने जो एम्बुलेंस थी, जिस एम्बुलेंस में रूपर जेल से मुख्तार अंसारी को लेके गए थे, मोहाली कोर्ट में, जिसके उपर काफी विवाद भी हुआ था, उस जो भी यूपी की पुलिस टीम जो है, वो पिछले कर लेके गए हैं, एक धाबे के बाहर, यहां, रोपड और मनाली हाईवे, जो है, धाबे के बाहर, वो एम्बुलेंस मिली थी, लावारी, उसको पुलिस ने, अपने पंजाब पुलिस ने अपने कप्टे ने लिए गए कि उस एम्बुलेंस को उतरप्रदेश पुलिस सुंबार के दिन 12 बंकी लेकर चले गए, लेकिन सचिन अभी सवाल यह है, कि यह जो पूरा का पुरा प्रक्रिया है, जेल टू जेल ट्रांसपर की यह कितना वक्त इसमें लगता है, कि आदे घंटे, एगंटे कितना वक्त ल पिल चुके हैं, जो भी लीगल फॉर्मेल्टी थोड़ी बहुत होती है, या फिर मेडिकली उसको एग्जामीन करना है मुक्तार अंसारी को, वो एक प्रक्रिया हो सकती है, कोई लंबी इसमें हम नहीं समझता कि प्रसेस इसमें है, कि जिसमें तकरीबन आदा या पौना घं हैं, और चीजें पहले से बता दी गई है, सरकारों के बीच में सुचनाओं का आदान-प्रदान हो गया है, एक सहमती बन चुकी है, तो बेशक ज्यादा वक्त नहीं लगना चाहिए, फॉर्मेल्टीज में, विवेक के पास चलेंगे, बांदा जील से इस वक्त हमारे साथ स पुरक्षक के सारे इंतिजाम कर लिए गये हैं, CCTV कैमरे वगयरा जो लगे थे, उनके अलावा उनकी संख्या भी बढ़ा दी गई है, कैमरे की रिकॉर्डिंग और DVR वगयरा चेक कर ली गई है, सभी बैरकों की च्छानबीन की गई है, और सारे बंदियों का जो इस तरह से आये हैं, कौन-कौन जबानत कटवा की आया है, सबका रिकॉर्ड पहले ही ठंगाला जा चुका है, एक-एक कदम सावधानी पूर्वक उठाये जा रहा है, जो अधिकारी हैं, उन्हों से बात हुई है मेरी, उन्होंने कहा है कि हो सकता है कि आज मुक्तार यहां पहुचे, बुदवार सुबह तक उसके पहुचने की उमीद है, अधिकारीयों का यही मनना है कि अगर पंजाब के रोपड जेल में जो प्रक्रिया होनी है, जो उसके हस्तांतरण की प्रक्रिया होनी है, उसको लेकर दोपहर के बाद ही कारवाई शुरू होगी, बारा से ए एक बस सकता है या दो बस सकता है, चुकि फार्मेल्टी थोड़ी सी है, बट मुक्तार को अपना बोरिया बिस्तर बांधने में जो समय लगेगा, उसको लेकर ये फिक्रमन है कि कितना समय लगाता है, और दूसरा उसका मेडिकल जो जाच होनी है, उसमें कितना समय लगेगा ये दो से तीन गंटे इसमें लग सकते हैं, चुकि अभी जो यूपी पिलिस की टीम है, वो अभी वहाँ पहुची है, तलके पहुची है, और अभी सभी आराम कर रहे हैं, इसलिए उनको वहाँ पंजाब की रोपर जेल जाते जाते, जैसा आमरे साथी सचिन ने बताया कि तीन किलोमीटर दूर है, लेकिन वहाँ जाते जाते बारा से एक की बीच का समय लग सकता है, और उसके बाद जो प्रक्रिया होगी, जो ट्रांसफर की प्रक्रिया होगी, उसको लेकर कोई बहुत खास वक्त नहीं लगेगा, वो आधे गंटे की एक प्रक्रिया होती है, मा रही है, वो रात में कहीं विश्राम करेगी, अब ये किस जिगह पर करेगी, चुकि बहुत गोपनी ये ऑपरेशन है, गोपनी ये मिशन है, इसलिए कोई भी चीज, किसी भी बात को डिस्क्लोज नहीं किया जा रहा है, कि कहां किस रूट से चलेंगे, किस रूट पर वि ज्यादा है, वाहनों के समिक्या काफी ज्यादा है, और एक बाहु बली अपराधी उनके साथ है, जो विधायक भी है इस समय, इसलिए सारी सावधानिया बरती जा रही है